आज के वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे लॉंग के तेल के इस्तमाल से आप अपने पुराने से पुराने दाद खाज खुजली एक ऐसी समस्या है जो एक बार आ जाये तो जल्दी से जाने का नाम नहीं लेती है और महेंगे महेंगे ट्रीटमेंट और महेंगे महेंगी क्रीम से लगाने के बाद भी हमारे दाद खाज खुजली ठीक नहीं होते हैं और कई बार ऐसा होता है कि एक बार दाद खाज खुजली चला तो जाता है लेकिन फिर से वापस लोट कर आ जाता है और दोस्तों डॉक्टर्स की फीस भी बहुत ज़ादा होती है स्किन स्पेसलिस्ट बहुत ज़ादा पैसे लेते हैं तो फ्रेंड्स आपका दाद खाज खुजली कितना भी पुराना से पुराना हो इस मुस्के से ठीक हो जाएगा तो शुरू करते हैं इस रेमेडी को इस रेमेडी में सबसे पहले जो हम इस्तमाल करेंगे वो है दोस्तों ऐलोवेरा जेल ऐलोवेरा जेल के अंदर स्किन रिपेरिंग प्रोपर्टीज होती है विटामिन E होता है साती साती आपके दाद खाज खुझली को खतम करने में भी हेल्प करती है ये आपके दाद खाज खुझली को खतम करके स्किन को रिपेर करके स्किन को पहले जैसा जवान और सुन्दर भी बना देगा तो इसके अंदर हम लेंगे दोस्तों एक चमच एलोगरा जल ये देखिए एक चमच एलोगरा जल हमें जो है ले लिना है इसके बाद जो हम दूसरी चीज इसमस्के में एड़ करेंगे दोस्तो वो है नारियल का तेल दोस्तो नारियल के तेल के अंदर एंटी-fungal और एंटी-bacterial properties होती है दोस्तो नारियल का तेल हमारी स्किन के लिए बहुत फायदे मुंद होता है और इसके अंदर विटामिन E होता है जो आपकी स्किन को ठीक करने में भी बहुत हेल्प करेगा तो इसके अंदर हम लेंगे सेम एक चमच नारेल का तेल यह देखिए नारेल का तेल लगबग हर घर में असानी से अवेलेबल होता है अब बार यह आती है लॉंग के तेल की जैसा कि वीडियो के शुरू में आपने देखी लिया था आपने सुनाओगा कि लॉंग के तेल के कितने सारे इस्तमाल है कुछ लोग इसे दात में भी लगाते हैं जिससे दात का कीड़ा मर जाए और भी कई जगा पर इसका इस्तमाल होता है साथी साथ इसका फंगल इंफेक्शन में भी बहुत अच्छा यूज है आपके दाद खाज खुझली कितना भी पुराना हो यह बहुत जल्दी खतम कर देगा हफते बर में बिल्कुल जड़ से खतम कर देगा अब लेना कितना है उस बात को आप ध्यान से सुनिएगा इसके अंदर दोस्तों मातर आपको दो बूंद लॉंग का तेल लेना है दो बूंद से ज़ादा नहीं लेना है इस बात का ध्यान रखिएगा इसके अंदर हम दो बूंद जो है लॉंग का तेल ले लेंगे यह देखिए दोस्तों दो बूंद और लॉंग का तेल मैंने ले लिया है अब इसे अच्छे से मिला लेंगे हम ये देखिए दोस्तों ये mix okay लगाने के लिए बिल्कुल तयार हो चुका है ये देखिए किस तरीके क्रीम की तरहा एकड़ है अब इसके लगाना कैसे है मैं आपको बता देता हूँ, बहुत असान है इसको लगाना, लगाने का तरीका बहुत असान है, लगाने से पहले दोस्तों एक बात का ध्यान रखेगा, अपने हातों को सबसे पहले धोलीजेगा, तकि आपके हातों पर लगी हुई मिट्टी और गंदगी, आपके infection पर ना ल उस एरिया पर आपको इस तरीके से आपको अच्छे से गोलाई में जो है लगा लेना है, और ध्यान रखेगा कि मालीजे थोड़ी सी जगा पर इतने से पर आपको दाद ख़च खुजले तो इतना नहीं लगाना है, पूरा चारो तरफ आपको अच्छे से लगा लेना है, दाद भी कम दिखने लगेगा, यानि कि दबने लगेगा, और हफते बर के इस्तमाल के बाद, आपको दाद खाज खुजले कितना भी पुराना हो, एकदम जड़ से खतम हो जाएगा, और फ्रेंड्स, साफ सफाई का बहुत ध्यान रखे, जो कपड़े आप पहनते हैं, बह अपका दाद खाज खुजली हमेशा के लिए चला जाएगा, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा, आपके मन में कोई सवाल है, तो कमेंट ज़रूर कीजेगा, और दोस्तों और फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर कीजेगा वाटसेप और फेस्बुक पे ताकि वो भी फायदा उठा सकें, और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लिजेगा, थैंक्यू दोस्तों